रोगाईजी वेलकम बेक टू माई यूटूब चैनल से अभी मैं फिला हूँ रेल्वे स्टेशन और भाई मैं जा रहा हूँ आज बोपाल मतलब घर से बोलो कि स्टार्ट नहीं कि हम ज़्यदे जल्दी मैं अभी रेल्वे स्टेशन है और अपनी ट्रेन आने वाली है तो सुबह के चार बजे हैं और मेरी आँख खुली है और तो बाई मैंने ट्रेन में देखा तो सबी के सबी सो रहे हैं आराम से मैं अकेला ही जगा हुआ था तो मैं भी फिर से सो जाता हूं दोस्तों सुबह के साड़े 6 हो गये और बाई देखा तो ट्रेन पूरी खाली लोग गये निकल करके और हमें पता भी नहीं चला तो हम बाहर निकल के देखते हैं तो अभी एक इस्टेशन पर ट्रेन रुकी है नाम हमने देखा नहीं क्या है और बई शुबह का मोसम है सन्राइज हो रहा है तो बहुत ही मस्त लग रहा है चीन देखने में तो अभी चाई पी सफर करते हैं तो अभी बार की हवा खा लेते हैं थोड़ी बश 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 बेका मोसम है तो बहुत ही मस्त शीन लग रहा है देखने में तो फिर से हमारे ट्रेन एक इस्टेशन पर रुकिया अभी तो फाइनली दोस्तों मैं पहुंच गया हूँ वोपाल रेल्वे इस्टेशन तो अभी फटाफट से निकलते हैं इस्टेशन से बाहर तो इन शीडियो से जा रहे हैं बाहर और बाहर अपनी गाड़ी आ गई होगी उसमें बैठ कर गे चलते हैं अपने फ्लेट पर तो इससे मिलो ये है हमारी प्यारी सी क्यूट सी भांजी प्रणी में लगादी है ज्या लगादे थेक्षे में डाल लगादी ये अपनी ना ना लेंगे अथे बढ़े ओगे बाल कोगे अथे बापा भांगे अपतो क्टा उँगी आप तो क्टानमा भीडालों कि अपिने कटाओंगे थे पिने कटाओंगे आप पता लेगा नहीं नहीं को दखाते हो दोस्तों बोपाल पहुंच गए थे शुबहे नो शाधी नो बजे और भाई 16 गंटे का सफर करके परेशान हो गए तो बहुत तेज दुगरा था तो फलेट आने के बाद खाना खाया औ और फिलाल चत्प आए बहुत है और अब भी साम बच चुके हैं तो अभी उठके ना कर गया हूं और अभी बिलो को स्टार्ट गया फिर जे और अभी फिलाल सब्सक्राइब है बनो हाई ये अपनी गनिश्का है और ये अनुन निया या बोपाल की वी एक अलगी वाइब ह लब मोसम बहुत ही मस्त हो रहा है अधर बादलों का कोरा सा नजर आ रहा है दूर से देखे तब और वहां पर एक तालाब है जो आपको वहां पर दिख रहा है तो कल चलेंगे मॉर्निंग में वहां पर और भी बुपाल की नहीं नहीं जिगय को अक्स्पलॉर करेंगे तो करें जरूब ताप देना और चैनल पर नहीं तो सुस्क्राइब कर देना मिलतें जिल्दी नेक्स्ट व्लोग में